लीडिंग करंट अफेयर। उम्मीद करता हूँ आप the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, ये सारे न्यूज़पेपर जो है वो डेली कवर करते होंगे, डेली देखते होंगे, अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड के साथ में शेयर करते होंगे, सो that जो लोग न्यूज़पेपर नहीं पढ़ पाते हैं, जिनको नहीं पता क्या चल रहा है, ओके, वो अपना डे बाय डे डेवलपमेंट है जो कि कर सके। अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसके बाहर आपको कोई क्वेश्चन है जो कि देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हम लोग हर इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में डिस्कशन करते हैं, उसका पास देखते हैं, उसका कारण देखते हैं, उसके कंसिक्वेंसेस देखते हैं, हर चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। ठीक है गाइस, तो चलिए शुरुआत करते हैं। एज, जैसा कि आप सभी को मालूम है, आज है नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी, है ना, आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। तो नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी के सारे न्यूज़पेपर है जो कि हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले ये सारे के सारे एग्जाम है, अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। सेशन रेगुलर देखिए, प्रीवियस डे के question, quote of the day, सारे न्यूज़पेपर, आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, फन फैक्ट, वोकैबुलरी और आज के कुछ सवाल, ये सब है जो कि हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, कल के क्वेश्चन की बात करें, इंडियन आर्मी डे के बारे में मैंने पूछा था आपसे, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे fifteenth of January. Next question था, गगनयान क्रू के अंदर कितने आ, क्रू कैपेसिटी कितनी है गगनयान के अंदर, है ना। तो ये स्पेस में जाने वाला प्रोग्राम है अपना, जिसमें तीन लोगों की कैपेसिटी है। आगे बात करते हैं, यहाँ पे को, मैंने कल आपको बताया था कुंभल नांगी को लेकर, ये फर्स्ट कंट्री का सैनिटरी नैपकिन फ्री पंचायत है जो कि कहां पर है, ये केरला के अंदर है। <coughs> नेक्स्ट था एफटीए नेगोशिएशन, हम लोग कौन से देश के साथ में है जो कि कर रहे हैं, तो हम लोग अभी रिसेंटली यूके के साथ में कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थे आपके कल कल के सवाल। इसके अलावा अगर आपको ssc, Railway या अगर आपको कोई अपना पीसीएस का एग्जाम है, Defence का है, पुलिस का कोई एग्जाम है, वनडे जितने भी आपके एग्जाम होते हैं, इनकी तैयारी करनी है तो आप ssc के अंदर कर सकते हैं। ssc में प्लस कोर्स स्टार्ट हुआ है जहां पे साइंस, स्टैटिक जीके, मैथ, रीजनिंग मैं हम सब लोग पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा बाकी एजुकेटर्स की भी क्लासेस आपको मिल जाएगी। चार सौ से भी ज़्यादा घंटे की क्लासेस आपको नए बैच के अंदर अवेलेबल करवाई जा रही है। आपको यहाँ पे वीकली टेस्ट, आपके डाउट <coughs> क्लियरिंग सेशन, है ना, आपके नोट, सब कुछ आपको अवेलेबल है। आपको रेफरल कोड लगाना है बी एच यू टेन या भुवनेश टेन, आपको टेन परसेंट ऑफ और लेटेस्ट ऑफर जितने भी चल रहा है मिल जाएगा। किसी भी एग्जाम में, चाहे UPSC हो, पीसीएस हो, Defence हो, Banking हो, ssc हो, कोई सा भी एग्जाम हो, आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करना है। फोर्टी प्लस एग्जाम में से कोई सा भी गोल हो सकता है आपका, हो सकता है गेट है, यूजीसी है, कैट है, सीए है, जो भी गोल है सेलेक्ट करो, प्लस में जाओ, गेट सब्सक्रिप्शन में जाओ बारह या चौबीस मंथ पे, और यहाँ पे बी एच यू टेन आप लगा सकते हैं। ठीक है, और एक बच्चे की एजुकेशन आप smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके एक स्पॉन्सर चाइल्ड एजुकेशन करके कर सकते हैं। अगर आप वॉलंटियर बनना चाहते हैं अपने शहर के, तो यहाँ से वॉलंटियर भी बन सकते हैं। एक बच्चे की एजुकेशन एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट के ऊपर है जो कि करवाई जाती है। बहुत सारे बच्चे आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, चलिए तो आज का कोट ऑफ द डे देखते हैं। The secret of your future is hidden in your daily routine. तो एक बहुत अच्छी बात है जो कि यहाँ पे बोली गई है कि जो आपका सीक्रेट होता है ना, आप क्या, कैसा भविष्य आपका होने वाला है, क्या आप करने वाले हो, कितना अच्छा, कितना मिडिल लेवल पे या फिर बिल्कुल भी नहीं, तो ये सारा डिपेंड करता है आपका आज का रूटीन कैसा है। अगर फॉर एग्जांपल आपने स्कूल के अंदर अपना रूटीन सुधार लिया होता तो I guess college आपको बहुत अच्छा मिलता, जहाँ पे आपके करियर की पॉसिबिलिटीज बहुत अच्छी होती। कॉलेज में अगर आपने अपना रूटीन को अच्छा कर लिया होता जिसके अंदर आपका मैक्सिमम पोर्शन दिन का आपके करियर के ऊपर फोकस होना चाहिए, जो भी आप काम करते हो, तो आपका कॉलेज के बाद का अच्छा टाइम होता। अब जो वक्त निकल गया सो निकल गया, कोई बात नहीं, हमने स्कूल कॉलेज में नहीं दिया ध्यान, लेकिन एटलीस्ट अब से ही अगर शुरुआत करेंगे तो कुछ साल के अंदर आपका बहुत ही बेहतर फ्यूचर है जो कि बन जाएगा। अपने डेली रूटीन को इम्प्रोवाइज करो, अपना दिन का मैक्सिमम सोने के अलावा जो सेकंड मैक्सिमम इंपॉर्टेंट काम होता है वो आपका करियर होना चाहिए। चाहे अगर आप जॉब करते हैं तो वो है, अगर आप अपने प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्रिपरेशन, इसके अलावा अगर आप कोई किसी और चीज़ में इंटरेस्टेड है जो किसी काम में है ना, स्किल डेवलपमेंट में, तो वहाँ पे तो डिपेंड करता है कि आप अपना मैक्सिमम टाइम किस चीज़ को दे रहे हो, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ तो आप इसी तरीके से जो है अपना रूटीन को फॉलो करके अच्छा करते रहेंगे। आगे बात करते हैं द हिंदू के फ्रंट पेज की तरफ। सबसे पहले द हिंदू के फ्रंट पेज पे यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने दोस्तों एक बहुत ही अच्छी मीठी सी गोली है जो कि सुप्रीम कोर्ट को दी है। ये बोला है कि देश में किसी की भी हंगर की वजह से डेथ है जो कि रिसेंट टाइम में नहीं हुई है, है ना। कॉम्प्रिहेंसिव स्टेप्स जो कि लिए गए हैं, आपको मालूम है कोविड के टाइम पे क्या, कोविड के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हमारी रैंकिंग 101 है दुनिया के 116 देशों के अंदर, है ना। हंगर की बहुत ज़्यादा इश्यूज है। पहले भी कोविड से बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुआ करती थी, दो वक्त के खाने का जुगाड़ नहीं था। कोविड के टाइम पे तो हमने हमारी आंखों से देखा है हजारों लोग पैदल गए, लाखों लोग जो है रोडों के ऊपर मर गए। लेकिन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था कि आपने क्या स्टेप लिए हैं, क्या स्टेप लेने हैं आपको, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे अपने आप को ही क्लीन चिट है जो कि यहाँ पे दे दी। यहाँ पे दोस्तों टैबलू के जो सिलेक्शन है वो बहुत ही फेयर हुआ है। ये यहाँ पे राजनाथ सिंह जी का कहना है। हमने पढ़ा था ना कि जो 26 जनवरी पे जाके आया वो कैसे सेलेक्ट होती है, क्या उसका प्रोसीजर होता है, हमने कल उसके बारे में डिटेल में पढ़ा था। यहाँ पे पंजाब के अंदर जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है, ईडी है, है ना, वो काफी छापेमारी कर रही है। चरणजीत सिंह चन्नी जो है उनके रिलेटिव और सब जगह पे छापेमारी हुई है। ये आपका पूरा का पूरा फ्रंट पेज है, कुछ बाकी तो सारा एडवर्टीजमेंट ही है। पेज नंबर 8 पे एक चीज इंपॉर्टेंट है जो कि है ये वाली, इसके बारे में बात करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों एयर इंडिया की कई सारी फ्लाइट को रीशेड्यूल कर दिया गया यूएस के अंदर, है ना। मतलब जो यूएस जाने वाली जो एयर इंडिया की फ्लाइट है, आपको मालूम है एयर इंडिया सैन फ्रांसिस्को भी जाती है डायरेक्टली, न्यूयॉर्क भी जाती है, वॉशिंगटन भी जाती है, है ना, इन सारी जगह पे डायरेक्टली जाती है। लेकिन अभी रिसेंटली रीशेड्यूल कर दिया गया है। रीशेड्यूल का कारण क्या है दोस्तों, ये जानना जरूरी है। कारण आपको जान के हैरानी होगी कि कारण है 5G, है ना। अभी आपको मालूम होगा कि 40 से भी ज्यादा सिटीज में अमेरिका के अंदर 5G सर्विसेज स्टार्ट हो गई है। अब 5G सर्विसेज स्टार्ट हो गई है तो जिस बैंडविड्थ के अंदर वो काम करती है, है ना, जिस बैंडविड्थ के अंदर वो काम करती है उसी के आसपास वाली बैंडविड्थ के ऊपर ही आपकी फ्लाइट काम करती है।
तो ये एक बहुत बड़ी अनसर्टेनिटी है जो कि हो गई थी कि यार ये फ्लाइट और ये अगर 5G technology अगर सेम बैंडविड्थ के ऊपर अगर आसपास पे जाएगी तो बहुत इंटरफेरेंस होगा और फ्लाइट के अंदर जो सिस्टम्स है वो इतने अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमने क्या किया है कि कई सारी फ्लाइट को भी कैंसिल कर दिया है, रीशेड्यूल कर दिया है, है ना, क्योंकि हम नहीं चाहते कि 5G technology वहां पे भी स्टार्ट ही हुई है, स्टार्ट होती ही कोई प्रॉब्लम हो जाए। हम एक बार देखना चाहते हैं कि कैसे बाकी सब लोग हैं जो कि काम कर रहे हैं, बाकी क्या हो रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर अभी हमने कई सारे हमारे जो एयरक्राफ्ट है ना उनके टाइप भी हम चेंज कर रहे हैं ताकि वो वहां की 5G technology की बैंडविड्थ को सुटेबल हो सके, साथ में मिलकर काम कर सके, ठीक है गाइस। एयरलाइंस के ऑफिशियल ने इसके ऊपर कमेंट करने से मना कर दिया और ये काफी बड़ा इशू था। पहले 5G के बारे में पढ़ लेते हैं, फिर इस इशू के बारे में कवर करेंगे, ठीक है ना। पहले 5G के बारे में बात कर लेते हैं। देखो 1980 के अंदर पहली बार 1G की शुरुआत हुई थी। 30-40 सालों के अंदर पूरी दुनिया बदल गई, है ना। 1G technology, बड़े बड़े मोबाइल फोन हुआ करते थे, लोग बस कॉल करना ही लोगों के लिए बहुत ही बड़ा प्रिविलेज है। बहुत ही दुनिया के अमीर लोग ही कॉल कर पाते थे क्योंकि कॉलिंग रेट पंद्रह रुपए बीस रुपए एक मिनट की हुआ करती थी, है ना। एनालॉग वॉइस हुआ करती थी human to human early mobile phone से। फिर 2G आया दोस्तों, डिजिटल वॉइस 1990 के टाइम पे, है ना। उस टाइम पे ये 2G वाले टाइम जो था उस टाइम पे आपको मालूम है ब्लूटूथ भी लोग काम में लिया करते थे, गाने ट्रांसफर करने के लिए इंफ्रारेड काम में लिया करते थे, है ना। तो ये वाले मोबाइल फोन आए जिसमें आपने तैंतीस दस और ये पंद्रह दस और ये नोकिया के मोबाइल फोन बहुत फेमस थे, जिसमें ये 2G 1990 में, 2000 के टाइम पे 3G आया दोस्तों। हमारे देश में क्या है, हर चीज दस दस साल बाद में आई है, लेकिन मैं ग्लोबल प्रोस्पेक्टिव से बात कर रहा हूँ, ठीक है गाइस। ये मोबाइल ब्रॉडबैंड आया 2G। अभी हम लोग 4G के ऊपर है, 2010 के अंदर लॉन्च हुआ था। फास्टर है, बेटर है, 3G से भी बहुत अच्छा है। अभी हम लोग इसी के ऊपर है। और अभी 2020 के अंदर दोस्तों दुनिया के कई सारे देशों के अंदर 5G की लॉन्चिंग है जो कि हो चुकी है। अभी हम लोग 4G पे, हमारे भी देश में 2 से 3 साल के अंदर आप देख सकते हैं कि देखोगे कि आपको 5G जो है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है गाइज। तो 5G जो है इसके अंदर सबसे फास्टेस्ट है जो कि होता है। अगर आप देखोगे 5G की स्पीड तो 20 मतलब जीबीपीएस की स्पीड है, मतलब 20 जीबी का डाटा आप पर सेकंड में डाउनलोड कर सकते हो। ये मैक्सिमम कैपेसिटी है। मिनिमम साइड में जाऊंगा तो 1 जीबीपीएस, एक जीबी का कोई भी आ, कोई भी ऐसा डाटा, कोई भी ऐसी फाइल है तो आप उसको एक सेकंड में डाउनलोड कर सकते हो, है ना। ये देख सकते हो आप, ठीक है। तो बहुत ही अमेजिंग स्पीड है। मतलब अभी हम लोग 4G के ऊपर है जहां पे आप एक जीबीपीएस तो खैर नहीं मिलती है, लेकिन दो सौ, तीन सौ, चार सौ एमबीपीएस तक की स्पीड है जो कि अपने को मिल जाती है, ठीक है। इस तरीके से आप ये देख सकते हो, बहुत ही हाई डेफिनेशन मोबाइल, आजकल मूवीज, गेम्स ये बहुत ही ज्यादा हाई डेफिनेशन आने लग गए हैं। चलिए, तो 5G technology में ऐसे क्या फीचर होते हैं जो कि उसको यूनिक बनाता है? एक तो है दोस्तों मिलीमीटर वेव स्पेक्ट्रम, ठीक है गाइस। 5G network जो है वो मिलीमीटर वेव स्पेक्ट्रम 300 से 30 से 300 गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी के ऊपर काम करता है। तो लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा बहुत ही हाई स्पीड से भेजता है, क्योंकि आप इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो देख सकते हो, फ्रीक्वेंसी बहुत ही ज्यादा है। आसपास की जो सराउंडिंग है ना वो बहुत ही कम इंटरफेरेंस है जो कि 5G के अंदर करती है, ठीक है। जो अपग्रेडेड LTE use किया गया है, लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन जो है मोबाइल ब्रॉडबैंड नेटवर्क में वो लेटेस्ट है। इंटरनेट स्पीड की बात करें तो मैंने आपको बताई थी एक जीबीपीएस से लेकर बीस जीबीपीएस की स्पीड आपको देखने को मिलती है, ठीक है गाइज। और ये खैर बहुत ही आइडल कंडीशन में है, बीस जीबीपीएस तो खैर मिलती नहीं है, बहुत ही आइडल कंडीशन में जब ये लोग टेस्टिंग करते हैं ना तो बिल्कुल इन्वायरमेंट अपना आ, बिल्कुल बहुत ही फेवरेबल रखते हैं। जैसे कि एक गाड़ी ने बोला हम अस्सी का एवरेज देते हैं, एक मोटरसाइकिल आई उसने बोला हम लोग अस्सी किलोमीटर पर लीटर का एवरेज है जो कि हम लोग देते हैं, तो वो अस्सी किलोमीटर पर लीटर का एवरेज वो आपको रियल में नहीं मिलता है, क्योंकि उन्होंने अस्सी किलोमीटर अस्सी लीटर का जो बोला है ना, अस्सी किलोमीटर पर लीटर जो अस्सी का एवरेज की बात करी वो बहुत ही आइडल कंडीशन में, रोड एकदम सही होती है, बिल्कुल चालीस की स्पीड पे चलाते हैं, है ना, इंजन की क्वालिटी बहुत पीक के ऊपर होती है, सारी चीज़ें होती है, तो वो इसलिए क्लेम करते हैं। जब लेकिन रोड पे चलाते हो तो चालीस का देती है, फिर आप गाली बकते हो यार बोला तो अस्सी का था लेकिन दे दिए चालीस का, लेकिन वो कंपनी का क्लेम करने का तरीका होता है। वैसे ही दोस्तों यहाँ पर भी जो हम लोग बात करते हैं थ्री जी फोर जी के मैक्सिमम की बात करते हैं, वो उतना नहीं मिलता है, उससे काफ़ी लो मिलता है, लेकिन वो लो भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है फाइव जी के अंदर बैंड भी होते हैं कई, जैसे कि लो बैंड, मिड बैंड और हाई बैंड। लो बैंड के अंदर आपको स्पीड कम मिलेगी, एरिया ज़्यादा मिलेगा, मीडियम में दोनों ठीक ठाक मिलेगा, और हाई के अंदर आपको हाई स्पीड मिलेगी लेकिन एरिया का कवरेज थोड़ा छोटा हो जाएगा, ठीक है। यूटिलिटी की बात करें तो आज के टाइम पे दो इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, आपके cloud, big data, artificial intelligence, edge computing, इन सब के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए होती है। आज के टाइम पे दोस्तों गेमिंग वर्ल्ड इतना ज़्यादा आगे बढ़ गया है ना कि इतनी ज़्यादा वीएफएक्स टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक इमेजिनेशन आपको दे दिया है गेमिंग ने, है ना। अब क्या हो रही है, मूवीज भी उसी लेवल के ऊपर जा रही है। अगर आप देखोगे तो वीएफएक्स का पूरा दुनिया में सबसे ज़्यादा जो काम होता है ना, देखो जो भी हॉलीवुड मूवी आपने देखी होगी, आपने कौन से बताऊं, आपने ये आयरन मैन और ये कौन से जो है ना ये एवेंजर्स मूवी, आप एग्जांपल ले लो, मैक्सिमम आप लोगों ने देखी होगी एवेंजर्स मूवी या इस तरीके की कोई भी जो हॉलीवुड मूवीज बनती है, ये नाइन्टी परसेंट जो है वो पीछे ग्रीन स्क्रीन होता है इसके अंदर <laughs> समझ गए, पूरे स्टूडियो के अंदर शूट होती है, ग्रीन स्क्रीन होता है, है ना। कोई भी जो ये दिखाते हैं ना बहुत तेजी से बाइक जा रही होती है रोड के ऊपर ऐसे ऐसे करके, ये सब शूटिंग नहीं होती, ये सब जो है वो आपके एक स्टूडियो में सेटअप होता है जिसके अंदर ग्रीन स्क्रीन के माध्यम से आपको ये शूट करवाया जाता है और पीछे फिर आपको जो वीएफएक्स डाले जाते हैं, पूरा का पूरा है ना टेक्नोलॉजी यूज करी जाती है, ठीक है। मतलब हम लोग तो बहुत ही पीछे है अभी, बॉलीवुड तो खैर दो सौ पाँच सौ साल पीछे है मतलब <laughs> इस चीज़ों से, लेकिन जो काम होता है ना वीएफएक्स का, ये जान के आपको हैरानी होगी, वो इंडिया के अंदर काम होता है। बॉम्बे में बहुत सारी ऐसी कंपनीज है जो कि वीएफएक्स का काम करती है। अब वो क्या कर रही है, वो भी अपने आप को अपग्रेड करके गेमिंग तक के लेवल पे अपने आप को लेके जा रही है, मतलब ये वाला सीन है, ठीक है। चलिए <clears throat> ये वाली बात हो गई। तो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के अंदर जो है वो 5G का बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है जो कि होने वाला है। अब अगर आप 10 सेकंड की भी कोई ऐसा मूवी बनाते हो ना वीएफएक्स वाली, तो उसकी फाइल भी पाँच जीबी, दस जीबी, पचास जीबी तक पहुंच जाती है, पाँच सेकंड दस सेकंड का ही। तो आपको बहुत हाई इंटरनेट स्पीड है जो कि चाहिए होती है, ठीक है गाइस। चलो ये हो ही गई बात। इसके अलावा mobile banking, health care sector है, है ना, गवर्नमेंट की जो ई गवर्नेंस है, आपके ऑनलाइन पोर्टल्स है, सब जगह के ऊपर काफी बेनिफिशियल है। ठीक है गाइस, फाइव जी एनेबलिंग पॉलिसी, अगर मैं इंडिया की पॉलिसी की बात करूं तो हमने 2018 के अंदर इसके बारे में बातचीत स्टार्ट की थी। India national digital communication policy आई थी जिसमें हमने इंपॉर्टेंस ऑफ फाइव जी के बारे में बात करी थी। ठीक है गाइस, रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी जिसके अंदर फाइव जी बहुत इंपॉर्टेंट था और इसके ऊपर काम करने के लिए हमने सारी टेलीकॉम कंपनी से बात करी, इनके जो स्पेक्ट्रम के एलोकेशन है उसके ऊपर भी बात हो चुकी है, है ना, काफी सारी कंपनी काम कर रही है। तो ग्लोबल प्रोग्रेस बात करें तो हमारे देश में अभी लगेगा एक दो साल और, लेकिन आज पूरी दुनिया में अगर आप देखोगे तो यूएस में 50 सिटीज में लॉन्च हो चुका है, साउथ कोरिया में 85 सिटीज में, जापान चाइना के अंदर भी दोस्तों ट्रायल बेसिस के ऊपर अभी ये वहां पे लॉन्च हो चुका है। ठीक है, अब आते हैं मुद्दे के ऊपर। अब देखते हैं मुद्दा क्या था। मुद्दा ये था कि यूएसए ने क्या किया था, ऑक्शन कर दिए थे 5G के बैंडविड्थ, क्योंकि 5G उसको लॉन्च करना था, तो उसने 2021 के अर्ली में करे थे। उसकी क्या थी बैंडविड्थ, 3.7 से 3.98 गीगाहर्ट्ज, ये इसकी स्पेक्ट्रम की रेंज थी। सी बैंड बोलते हैं इसको, है ना, 3.7 से 3.98 गीगाहर्ट्ज, और 80 बिलियन डॉलर के अंदर उसने ये स्पेक्ट्रम को बेचा था। आसमान भी बिका हुआ है, मालूम है ना, उसी का ये ऊपर का। अब प्रॉब्लम क्या थी दोस्तों कि यूएस का जो फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन है ना, उसने ये बोला कि अगर आप 5G technology लेके आ रहे हो तो जो हमारे एयरप्लेन के जो इंस्ट्रूमेंट है ना, उनके साथ इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा हो जाएगा। जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट है एल्टीमीटर। एल्टीमीटर क्या करता है कि जब प्लेन नीचे की तरफ आता है ना, तो आपकी ग्राउंड से कितनी दूरी है उसके बारे में बताता है। कल को अगर ये इंस्ट्रूमेंट इंटरफेरेंस की वजह से काम नहीं किया तो पायलट को तो पता ही नहीं चलेगा कितना नीचे जमीन है कितना नहीं हो, तो घुसा देगा जमीन में जाके प्लेन को। तो ये एक बहुत बड़ा कंसर्न था, क्योंकि जो ये एल्टीमीटर्स और ये सब जो काम करते हैं वो 4.2 से 4.4 गीगाहर्ट्ज की रेंज में काम करते हैं। अगर आप देखोगे 3.98 और 4.2, इसका हाईएस्ट और इसका लोवेस्ट देखोगे तो बहुत ही ज्यादा पास में पहुंच गया है। तो ये एक कंसर्न था कि कल को अगर इस प्रकार की कोई बात हो गई तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है जो कि हो सकती है। ठीक है गाइस, चलिए, और कोई भी डेंजरस आ, कोई इवेंट होता है या अल्टीमीटर बहुत सारी चीजों में काम आता है, डिस्टेंस बताने के, कोई डेंजरस नीचे कोई आसपास कोई चीज है वो बताने के, बहुत सारी चीजों में काम आता है। ओके, तो टेलीकॉम कंपनीज का ये कहना है कि वेरिजॉन और AT&T ये दो कंपनी है जो कि इसके ऊपर काम कर रही है। उन्होंने ये बोला कि हमने दुनिया में और भी बहुत जगह पे लगाए हैं, कहीं पर कोई भी कंसर्न जो है वो नहीं आया है। यूरोपियन कंट्रीज में भी हमने लगाए हैं, फ्रांस और बहुत सारे कंट्रीज में। लेकिन यूरोपियन कंट्रीज में इन्होंने क्या किया है कि जो ये इसकी बैंडविड्थ है ना, इसको लो रखा है 3.2 से 3.6 के आसपास। हाँ, इनफैक्ट इंडिया के अंदर भी हमने जो अलाउ किया है ना वो यही वाला किया है, 3.2 से 3.6 के आसपास किया है। यूरोपियन कंट्रीज में भी यही है, तो गैप बहुत ज्यादा है 3.6 से 4.2। लेकिन अमेरिका में प्रॉब्लम क्या है कि ऑलरेडी काफी ज्यादा हाई लेवल के ऊपर, ऊपर इसको रखा हुआ है। तो ये एक चिंता का कंसर्न है जो कि देखने को मिला है। बाकी हमारे यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, हमने ऑलरेडी थोड़ा लो रखा है ताकि एयरलाइंस के साथ में किसी प्रकार का कोई इंटरफेरेंस नहीं हो। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। और ये देख सकते हो आप, हेलीकॉप्टर जो है वो 3.7 के ऊपर काम करना चालू कर देते हैं सी बैंड के अंदर। कमर्शियल एयरक्राफ्ट 3.9, 4.2 के आसपास, और उसके बाद तो 4.2 के बाद तो पूरा ही एविएशन का डिपार्टमेंट आ जाता है, है ना। तो ये 5G का इंटरफेयर एविएशन सेफ्टी के साथ में काफी बड़ा प्रॉब्लम है। आगे बात करते हैं विक्रम दत्त को लेकर दोस्तों, जो कि एयर इंडिया के सीएमडी है, जो कि अपॉइंट करे गए हैं। ठीक है गाइस, 1990 बैच के आईएएस ऑफिसर है, Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram union territory, AGMUT बोलते हैं इसको, बैच ऑफिसर वहां के कैडर के ये, ठीक है। और एडिशनल सेक्रेटरी का पे स्केल है जो कि इनका होगा। अगर मैं एयर इंडिया की बात करूं तो सबसे पहले 1932 में शुरुआत हुई एयर इंडिया की टाटा एयरलाइंस के तौर पे, आप सभी को मालूम ही है। वापस से टाटा के पास से आ गई घूम फिर के 100 सालों में। 46 में इसके ऑपरेशन स्टार्ट हुए। आईजीआई इसका हब है और सेकेंडरी हब मुंबई है, बहुत सारे शहरों में काम करती है। स्टार अलायंस पूरी दुनिया का जो नेटवर्क है ना, जो पूरी दुनिया में आपको फ्लाइट्स को लेके जाने का काम करता है, कनेक्ट करके एक दूसरे से इंटरनेशनल फ्लाइट्स। 18% आज भी एयर इंडिया का जो इंटरनेशनली जो फ्लाइट्स चलती है उसमें 18% का जो शेयर होल्डिंग है, मतलब जो शेयर है 100 में से 18 फ्लाइट एयर इंडिया की जाती है, है ना। तो आज भी मेजर स्टेक है उसका, तो स्टार अलायंस का वो पार्टनर भी है, ठीक है। 127 टोटल प्लेन्स है जो कि इनके पास में है, 102 डेस्टिनेशन के ऊपर और 40 से ज्यादा कंट्रीज के आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचाता है, ओके। इसके अलावा हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में ही है। राजीव बंसल अभी चेयरमैन और एमडी, जेआरडी टाटा इसके फाउंडर थे। तो अभी यहाँ पे सीएमडी जो एमडी बना दिया गया है वो विक्रम दत्त को बनाया गया है, तो राजीव बंसल नहीं है अभी यहाँ पे विक्रम दत्त होगा आपका, ठीक है। आप देख सकते हो लॉसेस बहुत ज्यादा है, है ना, लॉसेस बहुत ही ज्यादा है, 10,000 के आसपास एम्प्लॉइज काम करते हैं। तो पहली बार हमारे देश में जो लाइसेंस आया था ना किसी के पास में प्लेन उड़ाने का, वो हमारे जेआरडी टाटा ही थे, ठीक है गाइस। तो जेआरडी टाटा ने क्या किया था, टाटा एयरलाइंस की 1932 में शुरुआत करी। खुद ही दोस्तों एक सिंगल इंजन प्लेन था वो उड़ा के लेके गए थे, है ना, और सिंगल इंजन का नाम था हैवीलैंड। तो इन्होंने कराची से क्या किया था, चेन्नई तक जाना था, तो कराची से बॉम्बे तक जो है इन्होंने खुद ने उड़ाया था। ये क्या थी, एयर मेल सेवा थी, जैसे है ना मेल सेवा, कोई मेल करते ना हम लोग, अभी तो ईमेल आ चुका है, पहले डाक थी हमारी, तो उसी तरीके से एयर के द्वारा इन्होंने मेल पहुंचाई थी। कराची से दोस्तों इन्होंने कहां तक, बॉम्बे तक, जुहू एयरड्रोम तक करी, उसके बाद में कंटिन्यू करी चेन्नई तक, ठीक है। वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद में पब्लिक लिमिटेड कंपनी बना दी गई, इसका नाम बदल के एयर इंडिया कर दिया गया। 1960 के अंदर बोइंग भी इन्होंने खरीद लिया, गौरी शंकर उसका नाम था, और फर्स्ट एशियन एयरलाइन बनी थी जिसके पास में बोइंग हुआ करता था उस जमाने के अंदर। सबसे बड़ी दोस्तों प्रॉब्लम क्या हुई, 2000 के बाद से इसको प्राइवेटाइज करने की कोशिश करी गई। 2006 के बाद में लॉसेस बहुत बढ़ गए। सबसे बड़ा, सबसे नुकसानदायक जो काम इन्होंने किया जिससे एक डिसीजन से पूरी कंपनी डूब गई, वो था मर्जर करना इंडियन एयरलाइंस के साथ।
इंडियन एयरलाइंस को खरीद लेना, जबकि इनके पास को इनको इतनी ज्यादा फ्लाइट्स की जरूरत थी नहीं, लेकिन वो इतना बर्डन आ गया ना, उसके बाद में लॉस बहुत ही ज्यादा बढ़ते गए। कई बार प्राइवेटाइज करने की कोशिश करी गई 2017 में, 18 में, फाइनली जाके टाटास को दोस्तों जो है वो गवर्नमेंट ने सौंप दिया कि भैया तुम रखो, ठीक है, हम तुम्हें कोई दूसरे टेंडर दिला देंगे, तुम इसको तो पहले क्लियर करो, हम बेचने की कोशिश कर रहे हैं, 3 साल 4 साल हो गए, कोई खरीदने को तैयार नहीं है। फाइनली जो है वो टाटास को एग्री किया गया। और ठीक है Indian Express, Indian Air India Express, Alliance Air उसका पार्टनर है, और मैस्कॉट महाराजा है, लोगो जो है आपको मालूम है कोणार्क का व्हील है जो कि इसके ऊपर बना रखा है। चलिए आगे बात करते हैं, पेज नंबर 10 की तरफ चलते हैं। यहाँ पे दोस्तों आर्मी ने रेस्क्यू किया कई सारे सिविलियंस को, काफी हैवी स्नोफॉल देखने को मिली जम्मू कश्मीर में, एवलांच आया कई जगह पे। इसके अलावा कार्टूनिस्ट बहुत फेमस नारायण देवनाथ, इनकी डेथ हो गई, इनके बारे में बात करेंगे। और कोविड केसेस कल पौने तीन लाख के आसपास देखने को मिले। चलिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो Narayan Debnath legendary cartoonist, okay, illustrator थे, बहुत ही जबरदस्त पर्सन थे, कोलकाता के, 96 की उम्र के अंदर इनकी डेथ हो गई, है ना। कार्टून कैरेक्टर बनाने के लिए बहुत ही फेमस थे, ओके। और बच्चों के बहुत सारे थे, है ना, बंतुल करके, बंतुल द ग्रेट, हांडा बोंडा करके, ऐसे कई सारे चिल्ड्रन के कैरेक्टर थे जो कि इन्होंने बनाए हैं। मतलब 60 साल उससे ये काम कर रहे थे इस, इस कार्टून वाली इंडस्ट्री के अंदर। साहित्य अकेडमी अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया गया, पद्मश्री भी इनको मिल चुका है, ठीक है गाइस। बंगाल में जन्म हुआ, कोलकाता में डेथ हुई, ठीक है। ये सारे के सारे इनके नोटेबल वर्क्स हैं। साहित्य अकेडमी, रविंद्र भारती यूनिवर्सिटी से पद्मश्री और भी बहुत सारे अवार्ड्स इनको मिल चुके हैं। आगे बात करते हैं पेज नंबर 11। मैंने आपको कल बताया था ना कि यूएई के वहां पे अबू धाबी के एक बोट के ऊपर हुती रिबेलियंस के द्वारा अटैक किया गया, जिसमें 2 भारतीय एक पाकिस्तानी की मृत्यु हो गई। तो रिटेलिएशन के अंदर दोस्तों सऊदी ने कल जो है वो हमला बोला और सऊदी ने कई सारे जो आ, यमन के जो हुती रिबेलियंस के जो ठिकाने थे साना के आसपास जो उनकी कैपिटल है, वहां पे धमाधम जो है वो एयर स्ट्राइक करी और वापस से हुती रिबेलियन ने भी करी, 8-10 ड्रोन इन्होंने फिर से छोड़े, लेकिन जो इनका आ, जो इनका एयर ड्रोम, एयर डोम जो टेक्नोलॉजी थी इनके पास, उससे इन्होंने रोक लिया कई सारे, है ना। जैसे इसराइल के पास है ना एयर डोम टेक्नोलॉजी, वो जो भी आते हैं रोक लेता है, वैसे हमारे पास में भी एस चार सौ हम लोग अपने रशिया से ले रहे हैं, है ना, एयर डिफेंस सिस्टम। तो इनके एयर डिफेंस सिस्टम ने कई सारे जो है ड्रोन को रोक भी लिया क्योंकि प्रिपेयर थे पहले से, लेकिन इन्होंने भी जो है वो बहुत ही खतरनाक अटैक है जो कि कल कर डाले, ठीक है गाइस। आप देख सकते हैं एयर स्ट्राइक से 14 लोगों की मृत्यु हो गई या यमन की जो कैपिटल है सना के अंदर, और सऊदी का जो कोलिशन है जिसके अंदर यूएई भी शामिल है, है ना। यूएई पहले तो डायरेक्टली सपोर्ट देता था, फिर बाद में बोला हम टेक्नोलॉजी में सपोर्ट देंगे, आप काम करो, तो उसी ग्रुप के साथ में रिबेलियन के अंदर। तो यहाँ पे देख सकते हो बिल्डिंग विल्डिंग सब उड़ा दी गई यहाँ पे, ठीक है। 2019 के बाद में सबसे डेडलीस्ट स्ट्राइक है जो कि है अभी तक की मानी गई है, ओके।
चलो आगे बात करते हैं जो कि है दोस्तों इंडोनेशिया को लेकर। यहाँ पे होगा एक और न्यूज, कहाँ गई ये रहा, इंडोनेशिया की ये वाली न्यूज भी इंपॉर्टेंट है। इंडोनेशिया अपनी कैपिटल को जो है वो चेंज कर रहा है। जकार्ता कैपिटल है इंडोनेशिया की, सभी को मालूम है, लेकिन अब क्या हो गया है कि जकार्ता के अंदर एक तो पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो गई है, ऊपर से जैसे जैसे सी का लेवल राइज हो रहा है ना, जकार्ता ज्यादा सालों तक दोस्तों नहीं रह सकता, वहां पर सर्वाइव नहीं कर सकता, इसलिए कैपिटल अपनी चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। इंडोनेशिया की पार्लियामेंट ने ट्यूसडे को पास किया एक लॉ जिसमें रिलोकेशन करने की बात करी गई है कैपिटल जो कि धीरे धीरे सिंक होती हुई जकार्ता से दूर 2000 किलोमीटर ओके दूर है, जंगल वाला एक काफी बड़ा आइलैंड है जिसका नाम है बोर्नियो, इसका नाम बदल के नूर संतारा है जो कि ये लोग करेंगे और उस आइलैंड को ही अपनी कैपिटल है जो कि बनाएंगे। तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने यहाँ पे वोट किया, लीगल फ्रेमवर्क तैयार करने के लिए बोला है। यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन है, वी डोडो, जोको विडोडो है, 2019 के अंदर ही इलेक्ट जो कि करे गए थे। तो उन्होंने बोला कि भैया पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज्यादा हो गई है, सी लेवल भी बढ़ गया है, तो अब हम लोग ज्यादा टाइम तक इसको कैपिटल नहीं रख सकते जावा आइलैंड के ऊपर, है ना। 3 करोड़ से भी ज्यादा लोग हैं जो कि जकार्ता के अंदर रहते हैं, है ना, 3 करोड़ से भी ज्यादा लोग। हमारे भी दिल्ली के अंदर इतने लोग रहते हैं, 2 से 3 करोड़ के आसपास रहते हैं, लेकिन दिल्ली सेंटर के अंदर है, सी लेवल का कोई दिक्कत नहीं है। ओके, दिल्ली को भी, दिल्ली भी एक्सपेंड होते होते बहुत दूर तक पहुंच गया है अभी तो, है ना। तो इनकी भी यही समस्या है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम, फ्लड की प्रॉब्लम, काफी सारी प्रॉब्लम वहां पे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे छप्पन हजार हेक्टेयर का नया कैपिटल है जो कि ये लोग बनाने वाले हैं। कालीमेंटन प्रोविंस है इनका, ईस्ट कालीमेंटन प्रोविंस है इंडोनेशिया के बोर्नियो वाले पार्ट के अंदर, ठीक है गाइज। तो ये प्रेसिडेंशियल पैलेस बन रहा है यहाँ पे, ये नया जो आपका दिख रहा है ना काम हो रहा है यहाँ पे, तो ये प्रेसिडेंशियल पैलेस है जो कि नए कैपिटल के अंदर यहाँ पे बन रहा है। ओके गाइज, काफी स्मार्ट सिटी के तौर पे जो कि इसको बनाया जाएगा। चलिए, और बजट की बात करें तो 33 बिलियन डॉलर के अंदर ये प्रोजेक्ट है जो कि बनाया जा रहा है। 33 बिलियन डॉलर के अंदर ये पूरा का पूरा क्या खड़ा कर रहे हैं, अपनी नई कैपिटल है जो कि बना रहे हैं, ठीक है। और हमारे नई पार्लियामेंट में 3-4 बिलियन डॉलर के आसपास लग रहे हैं, 3-4 बिलियन डॉलर में हम सिर्फ पार्लियामेंट बना रहे हैं, ये 33 बिलियन के अंदर पूरा का पूरा कैपिटल बना रहे हैं। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यह है जकार्ता जो कि ओल्ड कैपिटल थी, है ना। ये पूरा का पूरा इंडोनेशिया ही है, ये मलेशिया है, ये सिंगापुर है नीचे की तरफ, ये मलेशिया है, इधर वाला मलेशिया है, ये ब्रुनेई करके देश है, ये ऊपर फिलीपींस है, और ये पूरा एरिया जो है, ठीक है, ये पूरा एरिया जो है आप देखोगे किसका, इंडोनेशिया का देखने को मिलेगा। नई कैपिटल जो है वो इस वाले आइलैंड के ऊपर है, ये वाला बोर्नियो करके आइलैंड है, तो यहाँ पर है नई कैपिटल, तो काफी दो ढाई हजार किलोमीटर दूर है दोस्तों, ठीक है गाइज। तो आप ये देख सकते हैं ये पूरा इंडोनेशिया है, मतलब 4000 से भी ज्यादा आइलैंड्स है जो कि यहाँ पे देखने को मिलते हैं छोटे छोटे से। जकार्ता अभी फिलहाल कैपिटल है, 700 ज्यादा लैंग्वेजेस बोली जाती है, 1300 ज्यादा एथनिक ग्रुप्स हैं, मेजरली यहाँ पे 86% इस्लाम, उसके बाद क्रिश्चियनिटी देखने को मिलती है। और प्रेसिडेंट यहाँ पे वी डोडो है, है ना। इसके अलावा ठीक है, और नीदरलैंड से इनको इंडिपेंडेंस मिली थी। जैसे कि हमारे यहाँ पे ब्रिटिशर्स थे ना, कॉलोनी बना रखा था इंडिया को, वैसे इंडोनेशिया को नीदरलैंड के लोगों ने, नीदरलैंड ने जो है वो कॉलोनी बना रखा था। नीदरलैंड के लोग इंडिया भी आए थे, है ना, डच लोग इंडिया भी आए थे वैसे, लेकिन इंडिया में ब्रिटिश ऐसे जीत नहीं पाए। तो ये 45 के अंदर इनको आज़ादी है जो कि मिली। कॉन्स्टिट्यूशन 2002 में ही बनाया इन्होंने। पॉपुलेशन की बात करें 27 करोड़ के आसपास की पॉपुलेशन है। पर कैपिटा इनकम जो है वो साढ़े चार हज़ार डॉलर पर पर्सन पर ईयर के आसपास है। एचडीआई के अंदर हाई के ऊपर है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, जो कि है पेज नंबर 14 स्पोर्ट्स। यहाँ पे एक छोटी सी न्यूज है जो कि है उन्मुक्त चंद की। आपको मालूम है ना बीबीएल होता है, जैसे हमारे यहाँ पे आईपीएल होता है इंडिया में, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक बिग बैश लीग होती है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। हमारे आईपीएल से भी बहुत पहले स्टार्ट हो गया था बीबीएल तो, है ना, हमने बीबीएल को देखकर ही आईपीएल लॉन्च किया है वैसे तो। बीबीएल के अंदर वैसे लेकिन इंडियन प्लेयर्स नहीं खेलते, लेकिन जो फर्स्ट इंडियन प्लेयर जो कि बीबीएल में खेले हैं अभी रिसेंटली, जो उनका नाम है उन्मुक्त चंद। ये अंडर 19 के कैप्टन हुआ करते थे, वर्ल्ड कप भी जीता था इन्होंने। तो उन्मुक्त चंद जो है वो बीबीएल के अंदर यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड के टीम के साथ में जो कि खेल रहे हैं। ओके, हमारे प्लेयर्स नहीं खेलते क्योंकि पहले तो इंडियंस प्लेयर्स को कोई बुलाता नहीं था। अगर मैं बहुत पहले की बात करूं, जब आईपीएल नहीं था उससे पहले हाँ बीबीएल के अंदर, और जब आईपीएल आया तो उसके बाद में ऑलरेडी इतना बिजी शेड्यूल हो गया, इतना पैसा मिलता है आईपीएल में कि पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिल सकता, तो इसलिए और कहीं नहीं खेलते मतलब। चलिए आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। इंडियन एक्सप्रेस की बात करें तो ये पूरा का पूरा आपका फ्रंट पेज यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जो कि है यूरोपियन पार्लियामेंट की प्रेसिडेंट को लेकर। देखिए <coughs> ईयू की बात करें तो 28 कंट्रीज आपको ईयू में मिलेंगे, उसमें से 19 कंट्रीज के अंदर आपका यूरो करेंसी भी चलता है, ठीक है। और <coughs> तो यूरोपियन यूनियन की खुद की ही पार्लियामेंट, खुद का कमीशन, खुद का आ, इनका कोर्ट, इन सब इन्होंने खुद की बना रखी है, समझ गए। तो इनकी जो पार्लियामेंट की जो प्रेसिडेंट बनी है ना अभी, उसका नाम है मेलसोला, ठीक है गाइस। तो रोबोटा मेट्सोला जो है क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक है, माल्टा से बिलोंग करती है। तो ये प्रेसिडेंट है जो कि इलेक्ट करी गई है यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट की, ठीक है गाइस। चलिए तो 27 28 कंट्रीज है, वैसे 27 यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन अभी रिसेंटली लास्ट नॉर्थ मैसेडोनिया है मेरे ख्याल से, जो कि 28वां कंट्री इनका मेंबर बन गया था। ये थर्ड वुमेन है जो कि आज तक इस पोजीशन के ऊपर आ पाई है, और अभी तक की यूरोपियन पार्लियामेंट की यंगेस्ट प्रेसिडेंट भी है, 43 की उम्र है इनकी। 616 वोट्स में से 480 58 के आसपास वोट है <coughs> जो कि इनको मिले हैं, ठीक है। चलिए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्रुसेल्स में इनका हेडक्वार्टर है। अगर यूरोपियन यूनियन की बात करें तो कमीशन है, काउंसिल है, काउंसिल ऑफ द ईयू है, पार्लियामेंट है, सब कुछ है मतलब इनके पास में, कमीशन वमीशन सब कुछ, ये सारे के सारे मेंबर्स हैं इनके, ठीक है गाइस। और ये मैंने आपको प्रेसिडेंट और ये सब बताई दिया। प्रेसिडेंसी अभी फ्रांस के पास में है, वैसे कंट्रीज की बात करें तो सबसे पहले 1951 के अंदर क्या हुआ था, ट्रीटी ऑफ पेरिस हुई थी, जहां पे यूरोपियन कंट्रीज ने बोला ये काम करते हैं आपस में मिलकर बिजनेस करते हैं, है ना। तो फिर ट्रीटी ऑफ पेरिस हुई, फिर ट्रीटी ऑफ रोम हुई, फिर सिंगल यूरोपियन <coughs> एक्ट आया 87 में, इन्होंने सिंगल मार्केट बना दिया, बैरियर्स हटा दिए आपस में जहां काम करने को लेकर। फिर मैरिनटिस्ट की ट्रीटी हुई, फिर लिस्बन की हुई, लास्ट जो थी वो ट्रीटी ऑफ लिस्बन नहीं थी, 2009 के अंदर हुई थी। 2013 में क्रोएशिया एडमिट हुआ, यूके बाहर हो गया और नॉर्थ मैसिडोनिया भी अभी कुछ टाइम पहले इंक्लूड हुआ है। 44 करोड़ की इनकी पॉपुलेशन है, मतलब हमसे 1/3 पॉपुलेशन है पूरे यूरोपियन यूनियन की, समझ गए। जीडीपी पर कैपिटा की बात करें तो चालीस हजार डॉलर पर पर्सन। ओके, एसडीआई के अंदर तो 0.9 के ऊपर है, यानी कि बहुत ही आगे है। गिनी इंडेक्स में भी काफी अच्छा मीडियम के ऊपर है। करेंसीज यूरो मैक्सिमम चलती है, उसके अलावा बाकी सारी करेंसीज भी चलती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। पाकिस्तान के सीजीआई जो है वो नए बनाए जा रहे हैं, जिनका नाम है उमर, ओके, उमर अता बंदेल नाम के एक पर्सन है जो कि नेक्स्ट पाकिस्तान के सीजेपी बोलेंगे इनको, तो सीजीआई नहीं बोलेंगे। सीजीआई का मतलब होता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, लेकिन यहाँ पे chief justice of Pakistan. Okay, तो यहाँ पे उमर नाम से आप याद कर सकते हो, जो कि ठीक है, जब इमरजेंसी लगी थी ना तो उस टाइम पे इन्होंने 2007 के अंदर ओथ लेने से मना कर दिया था। जज के टाइम पे काफी काफी उस टाइम पे कंट्रोवर्सी हो गई थी। तो आरिफ अलवी अभी यहाँ पे प्रेजेंट है, तो ये अपॉइंटमेंट है जो कि यहाँ पे करने वाले हैं। सीनियर मोस्ट जज है सुप्रीम कोर्ट के, यहाँ पे भी ऐसा ही होता है, हमारे यहाँ पे भी ऐसा ही होता है कि जो सीनियर मोस्ट जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के वो सीजीआई बनते हैं। तो यहाँ पर भी सेम तरीका है, जो सीनियर मोस्ट होंगे वही वहाँ के चीफ जस्टिस है जो कि बनेंगे, ठीक है गाइस। चलिए, और 65 यहाँ पे रिटायरमेंट के उम्र है, हमारे यहाँ पर भी वही है। आगे बात करते हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट को लेकर। कॉल ऑफ ड्यूटी खेला है कभी? एक बहुत ही फेमस गेम है कॉल ऑफ ड्यूटी और बहुत ही बड़ी कंपनी है कॉल ऑफ ड्यूटी जिसने बनाई है। तो उसको दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ने खरीद लिया, पता है कितने में खरीदा है? 68 बिलियन डॉलर के अंदर। तो माइक्रोसॉफ्ट ने दोस्तों कॉल ऑफ ड्यूटी के जो मेकर है, है ना, एक्टिविजन ब्लिजर्ड, उनको 68 बिलियन डॉलर के अंदर खरीद लिया। बिगेस्ट गेमिंग इंडस्ट्री डील है जो कि अब तक के इतिहास के अंदर हुई है। ये डील करते ही दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट गेमिंग कंपनी भी बन गई है। Okay, third largest gaming company भी बन गई है, है ना। ये देखो आने वाले वक्त के अंदर जो ये गेमिंग इंडस्ट्री है ना, ये बहुत ही बड़ी है। आपको पता नहीं होगा जो फीफा वर्ल्ड कप होता है ना, फीफा वर्ल्ड कप की जो प्राइस मनी होती है उससे ज्यादा प्राइस मनी होती है जो फीफा वर्ल्ड कप का जो फीफा ई वर्ल्ड कप होता है, जो गेमिंग वाला वर्ल्ड कप होता है ना, उसकी प्राइस मनी ज्यादा होती है कंपैरेटिवली जो आपके मेन इवेंट है उससे, है ना। तो आने वाले जो वक्त है वो गेमिंग इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा है। लोग धीरे धीरे वर्चुअल वर्ल्ड में घुसते जा रहे हैं, धीरे धीरे वर्चुअल वर्ल्ड में लोग जाते जा रहे हैं, मतलब, है ना। तो ये इस वजह से गेमिंग इंडस्ट्री में इन्होंने इतना अपग्रेडेशन कर दिया, अब तो ऐसा लगता है कि बिल्कुल ही एकदम ही सामने इवेंट हो रहा है। वरना पहले मारियो वारियो आपको मालूम है कैसे गेम आया करते थे, <laughs> कॉन्ट्रा मारियो वो खेला करते थे अपन बचपन में, तो कोई उसके अंदर वीएफएक्स नहीं था, कोई एनिमेशन नहीं था, कोई रियलिस्टिक फील नहीं होता था, मजा आता था मतलब डेफिनेटली, क्योंकि उस टाइम पे ऑप्शन वही थे। लेकिन अब धीरे धीरे इंडस्ट्री अपग्रेड करते करते बिल्कुल वर्चुअल वीआई के ऊपर इतनी खतरनाक, तो वीआई गियर्स आ चुके हैं, आपको मालूम होगा, है ना। वीआई गियर्स लगा के लोग खेलते हैं, टेनिस, बैडमिंटन, क्रिकेट, बॉक्सिंग। एक तो होती है रियलिटी में बॉक्सिंग हुआ करती थी पहले रोडों के ऊपर या दोस्त लड़ा करते थे। अभी क्या हो चुका है कि इतना वी आई वी आई आ चुके हैं ना, दोनों घर पे बैठे हैं और बस वर्चुअली लड़ाई कर रहे हैं, बॉक्सिंग कर रहे हैं। <laughs> ठीक है, चलिए, तो ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, इसलिए इन्होंने इतनी बड़ी पैसे देके जो है इस कंपनी को खरीदा है। बॉबी करके एक पर्सन है जो कि इसके सीईओ है, ठीक है गाइस, है ना, ये कंपनी का नाम है जो कि मैं बता रहा हूँ ना, एक्टिविज्म, ओके, एक्टिविसियन ब्लिजर्ड करके। चलिए, ग्लोबल गेमिंग मार्केट आप देख सकते हो 173 बिलियन डॉलर का है 2021 के अंदर, 2027 तक 314 बिलियन डॉलर तक ये पहुंच जाएगा, यानी कि डबल हो जाएगा आने वाले 5-6 सालों के अंदर। ओके, तो माइक्रोसॉफ्ट इसी को लेकर मतलब काम करने को लेकर कर रहा है। इसके अलावा गूगल, फेसबुक, ये कंपनी भी जो है कोशिश कर रही है धीरे धीरे आगे आने को लेकर। मेटा नाम फेसबुक ने ऐसे नहीं रखा है, मेटा जुकरबर्ग बहुत होशियार आदमी है। चलिए आगे बात करते हैं जो कि टेलीकॉम को लेकर। दोस्तों टेलीकॉम बेस इंडिया में कितना हो गया है, क्या क्या उम्मीद करते हो कि हमारे देश में कितने मोबाइल कनेक्शंस होंगे आज के टाइम पे? आज के टाइम पे दोस्तों हमारे यहाँ पे एक सौ कितने हो गए, 119 करोड़ आपके टेलीकॉम यूजर है जो कि हमारे देश में हो गए हैं। 119 करोड़ मोबाइल कनेक्शंस। डेफिनेटली 119 करोड़ लोगों के पास में नहीं है, लोग थोड़े कम है क्योंकि कई लोगों के पास दो दो तीन तीन भी सिम है, लेकिन वो मैटर नहीं करता। कनेक्शंस कितने हैं, 119 करोड़ कनेक्शंस है भारत के अंदर आज के टाइम पे दोस्तों। ठीक है गाइस, ये रिसेंटली डाटा बताया गया। नंबर वन की बात करें तो जियो नंबर वन के ऊपर है 42 करोड़ कस्टमर के साथ। सेकंड नंबर के ऊपर है एयरटेल और थर्ड के ऊपर सबसे ज्यादा लोग छोड़ के भाग रहे हैं वोडाफोन और आइडिया। ठीक है, मैं भी बहुत टाइम से जाने की सोच रहा हूँ लेकिन जा नहीं पा रहा हूँ, सिम लेने जा नहीं जाता, कहीं कम से कम पचास बार मैं डाल चुका हूँ पोर्टेबिलिटी के लिए वी आई, मेरे पास वोडाफोन का नंबर है पंद्रह सालों से, तो मैं सोच रहा हूँ कि चलो चलने दे, लेकिन इनकी हालत ख़राब है यार, कनेक्शन बार बार मोबाइल फ़ोन में से नेट चले, क्या कॉल कट जाती है, तो मैं दस बार बीस बार कम से कम पोर्ट का मैसेज डाल चुका हूँ, लेकिन क्या होता है उसके बाद में सिम लेने जाना पड़ता है, है ना, बस वही नहीं होता। <laughs> तो ये वाला सिनेरियो है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कस्टमर जो है वोडाफोन ने खोए, अट्ठारह लाख कस्टमर है जो कि खोए हैं। साथ में दोस्तों बीएसएनएल जो कि देश में सबसे ज़्यादा वायरलेस जो वायर वाली आपको सुविधाएं दिया करता था ब्रॉडबैंड की, उसके अंदर भी जियो ने टॉप कर लिया है। फिक्स्ड लाइन ब्रॉडबैंड सर्विस में बीएसएनएल को पीछे करके 40 लाख कस्टमर जो है फिक्स्ड लाइन वाले जो है वो बीएसएनएल जियो के पास है, जो कि आज के टाइम पे है, जो कि मैक्सिमम है कंट्री के अंदर। ठीक है, कल परसों एक डाटा आया था कि पूरी दुनिया में आ, हम लोग टॉप पांच कंट्री में जो कि सबसे ज्यादा मोबाइल के ऊपर टाइम बिता रहे हैं। अब मुझे समझ नहीं आया इस चीज को लेकर खुश होना चाहिए कि इस चीज को लेकर दुख होना चाहिए। हम लोग ऑन एन एवरेज इंडियंस ने 2021 के अंदर पता है कितने घंटे ऑन एन एवरेज मोबाइल के ऊपर गुजारे हैं? पांच घंटे।
एवरेज है ये, डेली का एवरेज है ये। पूरी दुनिया में Brazil, Indonesia, South Africa, okay, उसके बाद में इंडिया, ये चार पांच कंट्रीज ऐसे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में मैक्सिमम टाइम मोबाइल पे बिताते हैं। हम लोग नियर बाय पंद्रह सोलह घंटे तो जगते होंगे, ये मान के चलो आप अट्ठारह घंटे जगते हो, तो उसमें से आप सोच के देखो वन थर्ड टाइम आप जितने टाइम जगे हुए हो ना, उसमें से वन थर्ड टाइम आप मोबाइल को दे रहे हो, मतलब पांच घंटे ऑन एन एवरेज है जो कि निकाला है। मतलब सोचो मतलब कितनी यार कितनी अजीब चीजें है। अगर आप हाँ पढ़ाई के लिए निकाल रहे हो पांच घंटे तो डेफिनेटली मुझे खुशी होगी, लेकिन अगर आप बिन बात ही यूट्यूब पे वीडियोस देखना, चिट चैट करना, ये वो फालतू कामों के लिए अगर अपना निकाल रहे हो तो होपफुली गाइस कि आप लोगों को पता होगा टेक्नोलॉजी का सही यूज़ क्या होता है। ओके, अपना देखो टेक्नोलॉजी आपको मिलती है ज़रूरत के लिए, ज़रूरत पूरी करो और उसको साइडलाइन करो। समझ गए मेरी बात? ठीक है, रियल वर्ल्ड में जितना रहोगे उतना ही खुश रहोगे और अच्छा रहोगे। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जनसत्ता। जनसत्ता की बात करें तो यहाँ पे <coughs> जो इंपॉर्टेंट है वो है एक आपके <laughs> टाइगर कॉरिडोर को लेकर। तो पांच राज्यों को जोड़ के दोस्तों टाइगर कॉरिडोर है जो कि बनाया गया। एक्चुअली क्या होता है, टाइगर्स की मृत्यु कई जगह पे क्यों होती है, रोड के ऊपर आ जाते हैं, टक्कर हो जाती है, है ना, man versus human, animal human के कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं, प्रॉब्लम हो जाती है, गांव में चले जाते हैं, है ना, शिकार हो जाता है, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इसलिए क्या होता है कि ज़रूरी है एक जंगल से दूसरे जंगल को कनेक्ट किया जाए ताकि कॉरिडोर बन जाए टाइगर्स के लिए जाने आने के लिए। तो देश में बाघों के संरक्षण के लिए बने विशेष कॉरिडोर में हर एक क्षेत्र में जो है हमने क्या किया है, उसको इंक्रीमेंट किया है नंबर्स को। तो सैंतीस वर्ग किलोमीटर का एरिया जो है हमने बढ़ा दिया है, मतलब ठीक है वन वाले क्षेत्र के अंदर। तो पांच राज्यों को जोड़कर जो है बत्तीस कॉरिडोर है जो कि हमने रिसेंटली बनाए हैं। ठीक है गाइज, इनफैक्ट हमारे आसपास के जो नेपाल भूटान वाले एरिया हैं वो भी <laughs> आपस में कनेक्टेड है। ओके, तो सैटेलाइट सिस्टम का प्रयोग है जो कि हम लोग कर रहे हैं ताकि जंगल में लगने वाली आग उसको रोका जा सके, है ना, और साथ में जो एरिया है उसको बढ़ा सके। तो ये देखिए बाघों के क्षेत्र में बाईस परसेंट जो है वो घना एरिया है टोटल मिला के, और ये पूरा का पूरा नंबर दे रखा है। रिसेंटली हमने हमारे जो टाइगर रिजर्व है उनके अंदर भी इंक्रीमेंट किया है। पहले हमारे यहाँ पे अड़तालीस, उनचास टाइगर रिजर्व थे, अभी हमारे यहाँ पे तिरेपन टाइगर रिजर्व है जो कि हो चुके हैं। बावनवा टाइगर रिजर्व रिसेंटली घोषित किया गया है किसको, रामगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, जो कि राजस्थान के अंदर है। ये बावनवा टाइगर रिजर्व है। और फिफ्टी थर्ड टाइगर रिजर्व भी हमने घोषित कर दिया है। फिफ्टी थर्ड वाला कौन सा है आपका, ये आपका घासीदास, ठीक है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क, और उसी के साथ में तैमूर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। इन दोनों को भी टाइगर रिजर्व है जो कि घोषित कर दिया। तो ये तो फिफ्टी थर्ड है, और फिफ्टी टू वाला कौन सा है, रामगढ़ वाला है।
समझ गया मेरी बात? तो ये दोनों भी ध्यान रखिएगा, एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा घोषणा करी गई है। आगे बात करते हैं कॉलर वाली टाइग्रेस, कॉलर वाली टाइग्रेस, ठीक है गाइस। तो ये नाम है जो कि एक टाइग्रेस का दिया हुआ है, कॉलर वाली टाइग्रेस, क्योंकि कॉलर के ऊपर इसके हमने क्या कर रखा है, जीपीएस लगा रखा था ताकि हम ट्रैक कर सकें, पता कर सकें कि ये कहाँ पे जाती है, क्या इसका फुटप्रिंट है, कितने एरिया में कवर कर रही है। तो ये कॉलर वाली टाइग्रेस दोस्तों, ये देख सकते हो आप यहाँ पे इसको बढ़िया श्रद्धांजलि दी गई है। हमारे बहुत ही फेमस थी पंच टाइगर रिजर्व के अंदर, रिसेंटली इसकी मृत्यु हो गई है, एज का फैक्टर था, ठीक है गाइज। 16 साल की उम्र के अंदर जो है इसकी डेथ हो गई है और इसके लाश पूरा का पूरा है ना अच्छी तरीके से ये देखो संस्कार है जो कि किया गया है इसका। ये बहुत ही फेमस थी कॉलर वाली टाइग्रेस, क्यों? क्योंकि इसने दोस्तों अपनी लाइफ के अंदर जो है ना उनतीस बच्चे हैं जो कि दिए हैं और उनतीस बच्चों में से पंद्रह इसके जो बच्चे हैं वो जिंदा रहे, है ना, वो जिंदा रहे, यानी कि टाइगर की पॉपुलेशन को बढ़ावा देने में इसका बहुत बड़ा रोल रहा है। तो इसकी शुरुआत 2005 के अंदर इसका जन्म हुआ था, ठीक है। तो टाइगर पॉपुलेशन को बढ़ावा देने में पंच टाइगर रिजर्व में इसका बहुत बड़ा रोल रहा। 2005 के अंदर इसने तीन बच्चों को जन्म दिया, वो सर्वाइव नहीं कर पाया। 2018 में लास्ट टाइम चार बच्चों को जन्म दिया, वो सारे के सारे सर्वाइव कर गए। ओके, तो शुरुआत के कुछ दिनों तक ये देखो दिख रहा है आपके इसके ऊपर टाइगर कॉलर लगा रखी है इसके ऊपर, है ना, तो इसलिए टैग कॉलर वाले टाइग्रेस का नाम दिया गया है। ओके, शुरुआत में क्या होता है, जब टाइग्रेस के बच्चे होते हैं ना तो कुछ टाइम तक तो ये उनके लिए खाने का जुगाड़ करती है, उसके बाद में उनको शिकार करना थोड़ा बहुत सिखाती है, उसके बाद में छोड़ देती है, ठीक है। तो हमें हमारे पेरेंट्स को भी यही चीज़ सीखने की ज़रूरत है। कई सारे एनिमल्स है कि जब बच्चा बड़ा हो जाता है, समझदार हो जाता है, उसकी एजुकेशन हो जाती है, उसके बाद थोड़ा उनको छोड़ देना चाहिए अपने अपने लाइफ में फेलियर्स के लिए, सक्सेस के लिए। हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है कि घर वाले इतना ज़्यादा पैम्पर करके रखते हैं ना बच्चे को, बाईस पच्चीस साल तक इतना घर में उसको रखना, बढ़िया खाना पीना हो रहा है, बढ़िया ऐश हो रहे हैं, तब एकदम से क्या होता है, जब बाद में एकदम से उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, जब उसको पता लगता है ना कि यार अब तो मुझे काम करना है, तो हाथ पैर फूल जाते हैं, क्योंकि वो प्रिपेयर ही नहीं होता। हमेशा से तो उसको बिल्कुल जो है पैम्पर करके रखा हुआ है घर वालों ने। अब जब दुनिया से लड़ने का, बाहर जाने का टाइम आया तो उसको उससे पूछा गया आता क्या है, तो कुछ नहीं आता मेरे को, तो क्या किया है, पढ़ाई करी है, पढ़ाई में क्या किया है, तैयारी करी है, तैयारी में क्या हुआ, सिलेक्शन तो हुआ ही नहीं, अब कुछ आता है क्या, नहीं आता मेरे को, तो तो ये कंडीशन हो जाती है। उसके बाद मैं कुछ करने, मतलब समझ रहे हो मेरी बात। तो आपको मैं हमेशा इसलिए फोकस करता हूँ कि आपको कोई ना कोई स्किल आपके पास आनी चाहिए, है ना। टाइगर को भी फूड ऐसे नहीं मिलता, बीस से तीस बार हंट करता है तब ये, तब जाके एक बार ऐसा होता है कि ये अपने शिकार को पकड़ पाता है, जबकि शेर है यार, वो टाइगर है वो, मतलब समझ रहे हो <laughs> इतना पावरफुल जंगल का राजा होने के बाद में भी उसको मल्टीपल टाइम्स बीस बार फेल होता है, तब जाके एक बार सक्सेस मिलती है। ओके, इसीलिए ये जो है एनर्जी सेविंग मोड में रहता है ज़्यादा टाइम। ओके, तो ये चीज़ सीखने वाली होती है कि जब आप तो बड़े हो जाते हो तो थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखो, है ना, काम वाम ढूंढो, पार्ट टाइम काम करो, कुछ भी करके एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, हम ना अपनी या कोई अपनी स्किल को इम्प्रोवाइज करने के ऊपर काम करो, उसके साथ में जो करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, तो इसके ऊपर कॉलर थी इसलिए इसको ये नाम दिया गया, मॉनिटर करने के लिए इसके मूवमेंट को लेकर, है ना। इसके अलावा कुछ खास और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चलते हैं।
चलिए, और बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री थी स्पाई इन द जंगल, उसके अंदर भी जो है इसको फीचर किया गया था। One of the best known tiger जो है इंडिया की मानी जाती है ये, है ना, बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी थी इसकी। आगे आप मत देखो <laughs> आगे आप देखोगे तो अच्छा नहीं लगेगा आपको। चलिए ठीक है गाइज, ऑल राइट। तो इंदिरा गांधी जी के टाइम पे जो है हमने टाइगर को कंजर्व करने का काम स्टार्ट किया था, नेशनल एनिमल भी बनाया, उसके बाद हमने टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी भी बनाई और काम किया। आज पूरी दुनिया में सत्तर परसेंट टाइगर हमारे देश में देखने को मिलते हैं, तीन हज़ार से भी ज़्यादा टाइगर है जो कि हमारे देश के अंदर है। ओके, चलो आगे बात करते हैं दोस्तों, ग्रेट रेजिग्नेशन क्या है। तो दोस्तों अमेरिका के अंदर क्या हो गया कि बहुत सारे लोग हैं जो कि रिजाइन कर रहे हैं, अपनी अपनी नौकरियों से परेशान हो चुके हैं और रिजाइन कर रहे हैं, तो इसको ग्रेट रेजिग्नेशन है जो कि नाम दिया गया है। दो हज़ार बीस के अंदर अगर बात करें तो यूएसए के अंदर दोस्तों रेजिग्नेशन जो है बहुत ज्यादा बढ़ गए, क्योंकि फेयर और अनसर्टेनिटी है ना कोविड नाइनटीन की पेंडेमिक की वजह से बहुत ज्यादा हो गई है। एक साल बाद में वर्क फोर्स वापस से लोग लोग लौट के आए अपने काम के ऊपर, लेकिन क्या हो गया कि जॉब्स तो है कम, प्रेशर है ज्यादा, है ना, उनकी लाइफस्टाइल जो है वो हो गई पूरी तरीके से खराब, क्योंकि काम का प्रेशर बढ़ गया, वर्किंग आवर्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए और जो जॉब सिक्योरिटी थी उसके ऊपर भी टेंशन हो गई। तो लोगों ने क्या किया, अपनी फेवरेट जॉब, अपनी पसंदीदा जॉब जिसमें और आगे बढ़ सके, वो पाने के लिए बहुत ज़्यादा रिजाइन है जो कि अमेरिका के अंदर देना चालू किया। ठीक है, तो पेंडेमिक के अंदर ऐसा होता है कि लोग अपनी जॉब को सिक्योर करते हैं, लेकिन यहाँ पे उल्टा देखने को मिला है कि लोग रिजाइन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, इसीलिए इसको ग्रेट रेजिग्नेशन है जो कि नाम दिया गया है। आप देख सकते हो पैंतालीस लाख लोगों ने अपनी जॉब छोड़ दी दो हज़ार इक्कीस के अंदर। ठीक है, ये सितंबर तक का डाटा लिया गया, तीन परसेंट हर मंथ लोग अपनी नौकरी है जो कि छोड़ रहे हैं। अगर आप देखोगे तो साढ़े सात करोड़ लोग हैं जो कि यूएसए के अंदर टोटल मिला के रिजाइन है जो कि कर चुके हैं अभी तक दो हज़ार इक्कीस के अंदर। साढ़े सात करोड़ लोग, यार बहुत बड़ा नंबर है मतलब, है ना। नवंबर नवंबर में मतलब आप देख सकते हो पैंतालीस लाख लोगों ने जॉब है जो कि छोड़ दी। ओके, तो यहाँ पे रिज्यूम बिल्डर डॉट कॉम करके है, उन्होंने तेईस परसेंट बोला कि वर्कफोर्स जो है वो नई जॉब की तलाश के अंदर है पेंडेमिक के अंदर। लो वेज वर्कर जो है वो ज्यादातर जॉब छोड़ रहे हैं क्योंकि उनकी सैलरी भी कम है, काम बहुत ज्यादा है, हॉस्पिटैलिटी, हेल्थ केयर, काफी सेक्टर्स के अंदर ये चीज है जो कि देखने को मिल रही है। इंडिया के अंदर के अंदर सिचुएशन इतनी ज्यादा नहीं है, हमारे यहाँ पर रेजिग्नेशन वाला कोई ग्रेट रेजिग्नेशन देखने को नहीं मिला है। लेकिन हाँ, हमारे यहाँ पे भी दोस्तों ये बताया गया है कि इक्यावन परसेंट लोग जो है वो क्या चाह रहे हैं, दूसरी जॉब अपॉर्चुनिटीज को जरूर तलाश रहे हैं। लेकिन हाँ, हमारे यहाँ पे रेजिग्नेशन वाला कोई पंगा नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। इसके अलावा और नेक्स्ट देखें तो और भी कई सारे फैक्टर है ग्रेट रेजिग्नेशन के। एक तो shifting to work from home है ना, स्टेबल प्रोफेशन चाहने के लिए नए चैलेंजेस नहीं है, नई अपॉर्चुनिटीज नहीं है, तो काफी सारे कारण है जो कि ग्रेट रेजिग्नेशन के बताए गए हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों जो कि है world employment and social outlook report. तो recently ILO international labour organisation ने क्या किया, एक world employment and social outlook ये रिपोर्ट है जो कि जारी करी है, जिसमें बताया है ग्लोबल अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में कि दुनिया में 20 करोड़ कितने हो गए लोगों के अनएम्प्लॉयमेंट का सामना 2022 में करने को मिल सकता है। ठीक है गाइज, ये देखिए 47 करोड़ लोग ऐसे हैं पूरी दुनिया में जिनके ऊपर इंपैक्ट पड़ा है कोविड का, और 63 करोड़ लोग ऐसे हैं, ठीक है, जो कि वर्किंग पॉवर्टी के अंदर चले गए हैं, यानी कि उनकी जो जॉब है उसमें तीन डॉलर पर डे से भी कम के अंदर है जो कि काम चला रहे हैं। ग्लोबल एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो 20 करोड़ लोग मैं आपको बता चुका हूं 2022 तक पहुंच गए। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें वर्किंग आवर्स भी बहुत कम हो गए इसकी वजह से, क्योंकि ऑफिस बात है जॉब नहीं होगी तो लोग काम नहीं करेंगे, काम नहीं करेंगे तो डेवलपमेंट नहीं होगा, तो वो सब यहाँ पे। ग्लोबल ग्रोथ की बात करें तो ग्लोबल इकोनॉमी कुछ इस प्रकार से बढ़ेगी। 2020 में तो माइनस साढ़े तीन परसेंट रही, इक्कीस में साढ़े पांच परसेंट और 2022 में 4.2 परसेंट से ग्लोबल इकोनॉमी ग्रो करेगी। ठीक ठाक परसेंटेज है वैसे। जो एडवांस इकोनॉमी है, जो बड़े बड़े डेवलप कंट्रीज है, उनकी माइनस पांच परसेंट रही, अभी 4.3 से बढ़ेगी और अगले साल 3.2 से 2022। और जो हमारी जैसी डेवलपिंग इकोनॉमीज है वहां पे माइनस ढाई परसेंट ऑन एन एवरेज रहा इमर्जिंग मार्केट का। 2021 में 6.3 परसेंट ग्रोथ होगी, क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज में स्कोप ज्यादा होता है डेवलपमेंट का, इसलिए नंबर ज्यादा है। और 2022 में 5 परसेंट की ग्रोथ रेट है जो कि बताई गई है। ठीक है गाइज, चलिए ठीक है आगे बात करते हैं। तो ये सारी बात हो चुकी है, इसके अलावा तो कुछ है नहीं। आगे बात करते हैं जो कि एक मीटियोरॉइड को लेकर। देखिए मार्स के ऊपर भी एक लाइफ हुआ करती थी, इसके एग्जिस्टेंस हमें एक एस्ट्रॉइड है जो कि हमारे यहाँ पे अंटार्कटिका में आके गिरा था, उससे पता लगता है, है ना। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि एक नई साइंटिफिक स्टडी करी गई जिसमें बताया गया कि कई सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जो कि एक मीटियोराइट के ऊपर हमें पता करने को मिले। A L H eight four double zero one इसका नाम है ये, और माना जाता है कि ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये प्रूफ है एशियन प्रिमिटिव लाइफ के जो कि मार्स के ऊपर है जो कि हुआ करती थी। समझ गया मेरी बात? तो हमारे अर्थ के ऊपर ये 1984 के अंदर आया था, कई सारे लोगों ने इसको जो है अंटार्कटिका वाले एरिया के अंदर जो कि पाया था, और बहुत ही अलग तरीके का दोस्तों ये मेटेरॉइड था, इसका कलर बहुत अलग था। तो ये माना गया कि इसके ऊपर जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है ना, ये कंपाउंड हमारे अर्थ के ऊपर पाए जाते हैं, जहां पे लाइफ होती है वहां पे पाए जाते हैं। ठीक है, तो वाटर और रॉक के रिएक्शन के बाद में जो कंपाउंड बनते हैं वही कंपाउंड है जो कि इसके ऊपर देखने को मिले। एक ब्रिक शेप का था, आउटर लेयर ब्लैक कलर की थी, है ना, जो कि टार के अंदर डिप था, इसको फ्यूजन क्रस्ट है जो कि कहते हैं। ओके, तो ये बात बताई गई। तो इसको कहां पे, अंटार्कटिका के अंदर है जो कि पाया गया था। ठीक है, आज के करंट अफेयर शॉर्ट्स की बात करें तो नरेंद्र कुमार गोयनका को अपॉइंट किया गया new chairperson apparel export promotion council AEPC के, जो कि हमें एक्सपोर्ट करवाती है कपड़े और उसकी जो हेड है जो कि ये बने हैं। Minister of state Subhash सरकार ने लॉन्च किया स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार 2021-22, ठीक है। चलिए इसके अलावा सुमित महाराष्ट्र के एक आर्टिस्ट है और उनको गोल्ड मेडल मिला है इंटरनेशनल फोक आर्ट फेस्टिवल के अंदर, जो कि दुबई में करवाया गया। Ninth women national ice hockey championship 2022 की शुरुआत करी गई, कहां पर करी गई है? ऑब्वियस बात है पहाड़ी में होगा, लाहौल स्पीति वाले एरिया में इसको करवाया गया। नेक्स्ट है Padmashri winning social activist Shanti Devi, उनकी मृत्यु हो गई। जो पुअर लोग हैं उनकी वॉइस को लेकर बहुत काम किया, अंडर प्रिविलेज लोगों के लिए इन्होंने अपनी लाइफ जो है वो उनको डेडिकेट करी, जो मॉइस्ट एरिया में रहते हैं उड़ीसा में, पद्मश्री से इनको सम्मानित किया गया। रशियन टेनिस प्लेयर है, उन्होंने सिडनी टेनिस क्लासिक है जो कि टूर्नामेंट जीत लिया एंडी मुरे को हरा के, है ना। एसलैन कारास्तेव करके इनका नाम है, इन्होंने इस टूर्नामेंट को जीता है। आगे बात करें आज के दिन के इतिहास की, तो कल के दिन दोस्तों इंदिरा गांधी जी जो है फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर 1966 में बने थे, जिनकी मृत्यु 1984 के अंदर हुई। वोकैबुलरीज की बात करें, बेहमौत का मतलब होता है जब कोई चीज बहुत बड़ी होती है, जाइंट, टाइटन, उसको बोलते हैं बेहमौत, ठीक है। रिबफ का मतलब होता है जब आप किसी को अस्वीकार करते हो, रिजेक्ट करना, स्पर्न बहुत अच्छा वर्ड है। नेक्स्ट है प्रीडिलेक्शन, यानी कि झुकाव किसी तरफ, लगाव आपका होता है उसको बोलते हैं लाइकिंग, प्रोक्लिविटी बहुत अच्छा वर्ड है। अमॉर्फस का मतलब होता है जो जिसका कोई शेप नहीं होता, अमॉर्फस है ना, क्लियर स्ट्रक्चर नहीं हो। वेग, नेबुलियस बहुत अच्छे वर्ड है। अनफ्लैटरिंग का मतलब है अनाकर्षक, जो कि अट्रैक्टिव नहीं है उसको कहते हैं। उसी प्रकार से आउटलाइनिंग का मतलब है जो सेंटर से बहुत ही दूर होती है उसको अपन कहते हैं रिमोट को, ठीक है गाइस। आगे बात करते हैं आज के फन फैक्ट को लेकर। I don't know reality है कि नहीं है, लेकिन मैंने कहीं पे हाँ एक, वो एक आर्टिकल के अंदर आया हुआ था कि नेटफ्लिक्स ने बोला है कि 100 में से सिर्फ एक लोग हैं जिन्होंने 2017 में रिलीज हुई फिल्म वेरोनिका को देखा है। एक सच्ची घटना पर आधारित एक हॉरर मूवी है, है ना, तो उसको 100 में से एक ही लोग हैं जो कि कंप्लीट कर पाए। I don't know, मैंने वेरोनिका मूवी नहीं देखी है, देख लेना आप, क्या पता आप भी 100 में से एक के बजाय दो हो जाओ या आपको बीच में बंद करनी पड़े, I don't know, लेकिन ये नेटफ्लिक्स के द्वारा है जो कि बोला गया है। चलिए आगे बात करते हैं जो कि है दोस्तों ssc के अंदर आप प्लस कोर्स लॉन्च किया हुआ है, जहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ जीके, इसके अलावा साइंस चल रही है, मैथ रीजनिंग की क्लासेस अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है। ssc के अंदर ये बैच है, आपके सभी एग्जाम्स के लिए काम आएगा, सारे एजुकेटर्स आपको पढ़ा रहे हैं, आपको weekly test, live series, test series सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आपको रेफरल कोड लगाना है बी एच यू टेन या भुवनेश टेन, आपको टेन परसेंट ऑफ और लेटेस्ट ऑफर देश के 40 प्लस एग्जाम की तैयारी करते वक्त आपको मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल सेलेक्ट करना है, जो भी आपके एग्जाम का गोल है, प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में 12 या 24 मंथ और बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है, ठीक है। आप कोई सा भी एग्जाम हो इंडिया में सब जगह पे रेफरल कोड लगा सकते हैं। और अगर आप जॉब करते हैं, अगर आपको कोई फ्रेंड जॉब करता है तो smile for society dot O R G के वेबसाइट पर जाके एक बच्चे के एजुकेशन यहाँ पे स्पॉन्सर कर सकते हैं।